नमस्कार दोस्तो नोकरियान यूटूब चैनल में आपका एक पर फिर से स्वागत है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगा हरियाना पुलिस के जो दोबारा फॉर्म फिल अप करने के लिए जो डेट दी गई है उसका ओफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है हाँ जी HSSC की ओफिशियल वेबसाइट हरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की ओफिशियल वेबसाइट पर ओफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है अभी मैं आपको ले चलूँगा official notice की तरफ, official website की तरफ अगर आप interested हैं तो वीडियो को लाश तक देख लें तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना time खराब किये वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने channel को subscribe नहीं किया हम जैसे ही Google में इसको डालते हैं तो एक window कुल कर आती है जो की हरियाना staff selection commission की official website है तो इसके public notice में आप देख पा रहे हैं कि एक notice डाला गया है ये for extension of date ठीक है तो इस पर जैसे ही हम ये PDF file download करते हैं यहाँ पर click करते हैं तो एक PDF file खुल कर आती है जो की हरियाना staff selection commission की तरफ से notice है तो दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं जैसे आप देख पा रहे हैं extension of closing date for submission of online application for various posts of police department advertisement number 3-2018 and for updating of data in the application form तो जो advertisement number थी हमारी हरियाना police की भरती के लिए वो 3-2018 तो उसके update करने के लिए application ये notice डाला गया है और भी candidate इसमें form fill up कर सकते हैं तो मैं आपको ले चलता हूँ नीचे जो news दी गई है उसी के regarding ठीक है जस आप देख पा रहे हैं तो जस आप देख पा रहे हैं ये दिया गया है इसमें दिया ये गया है कि जो भई ये पांच केटेगरी हैं जो male constable, female constable तथा SI तथा Indian Reserve Battalion की जो भी एक कटेगरी हैं इसके अंतरगत जिन्होंने भी form apply नहीं किया है वो आप form apply कर सकते हैं और जो fee, जो चलान submit कराने की आखरी date है वो 25-10-2018, ठीक है? The candidates who have already applied against the said advertisement and want to update the relevant field of the application in view of the amendments as mentioned above और इसमें दिया गया है कि जिन बच्चोंने पहले apply कर चुके हैं इस advertisement के तहत तो वो अपना update करना चाहें तो कर सकते हैं इसी के अंतरगत उनके लिए जो date रखी गई है वो भी 16-10-2018 से 22-10-2018 रखी गई है जो update करने के बाद जो भी data होगा वो consider किया जाएगा इस notice में सिर्फ यहीं बताया गया है तो जैसा आप देख पा रहे हैंगी हारियाना staff selection commission की तरफ से जो official notice से जारी किया गया है ठीक है दोस्तों तो दोस्तों यह एक छोटी सी information थी जो आपके साथ share करनी थी उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हुआ अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें और like करने के बाद आपके पास जितने भी study related facebook और whatsapp group है उनमें इस वीडियो को share जरूर कर दे तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में एक नई information के साथ तब तक के लिए जाहिन